9 Facts About Navratri 1. Navratri 9 रातों की ही क्यों होती है? 9. इस नमबर को बुद्धिजिम और जैनिजिम, चाइनीज संस्रिती जैसे अन्य इशाई संस्रितियों में शुभ माना गया है हमारी सनातन संस्रिती में भी 9 ग्रह, 9 रत्न, 9 रस, शरीर के 9 द्वार और 9 दुर्गा को माना गया है गनित के अनुसार 9 सबसे बड़ा अंख है, जिसके हर माल्टिबल के डिजिट्स को जोड़ा जाए तब भी 9 ही बनता है समय भी एक चक्र है और सत यूग, त्रेता यूग, द्वापर यूग और कल यूग की हुमन यूज को जोड़ा जाए तब भी 9 ही बनता है एक बच्चा भी अपने मा के गर्भ में 9 महिने तक रहता है इस सबका यही मतलब है कि 9 मतलब समापन, कंप्लीशन, 9 के बाद फिर से एक आता है जहां से साइकल फिर शुरू होता है 9 सबसे बड़ा अंग है पर उसके बाद भी एक आता है जो नई संभावनाओं को दर्शाता है और इसलिए नवरात्री को किसी भी नए काम की शुरूआत करने के लिए शुब माना गया है